वक्त के मन में यदि कोई शंका हो तो उसे अपने आरातिय से कहने में संकोच नहीं करना चाहें शंका अज्ञानता से उत्पन वरनी और इस ज्ञानसभा का उत्श्य अज्ञानता को दूर करना प्रिशी प्रिंगी आज की ज्ञानसभा का प्रथम प्रश्न आप क्यों नहीं पूछते हैं प्रभू आप तो अंतर्यामी हैं आप से कहां कुछ छुपा है क्या मैं केवल आपकी पूजा करें आपकी खृपा का पात्र नहीं बन सकता क्या मेरी भक्ति संपूर नहीं है क्या मुझे सर्व व्यापी महादेव तक पहुचने के लिए बगवान विश्नु की ब्रह्मा जी की देवी लक्ष्मी की देवी सरस्वती की या फेर देवी पारवती की पूजा करनी की अनिवार है एक भक्ति हो यदि कोच अनिवार है तो केबल भक्ती ही कि इन तो प्रश्न ये है रिषी सिव ण्के तक आपकी भक्ति संपूर नहीं है मुझे पूर्णे विश्वास है विश्वास औ भ्रहम के बीच की रेखा अध्यनत महीन होती है असन की रिक्ति ये नहीं समझ भादा कि उनका विश्वास विश्वास है या भ्रहम आपने कहा कि मैं सर्व व्यापी हो रभू ये मैं नहीं कहते हैं ये तो परम सत्य है सारा संसार इस सत्य से अफगत है रिशी बिंगी मुझ तक पहुंचने के लिए किसी और की अराधना निवारे नहीं ये भी सत्य है रिशी बिंगी आप रभू मैं नंदी को यह समझा रहा था किन्तु सर्व व्यापी का अर्थ क्या होता है रिशी बिंगी रभू जो संसार के कणकण में व्यप्त हो वही सर्व व्यापी है कहीं में देखू तो आप ही है वाँ यही मेरी भक्ति है और यही उस भक्ति की पूर्णिता है और यही आपका ब्रह्म किरिया आप मुझे सर्व व्यापी मानते तो नारायन में भी आप मुझे ही देखते प्रम्म देव में मुझे पाते तेवी सरस्वत मेवी लक्ष और तेवी पार्वती को नमन करते हो आपको मुझे नमन करने के अनुपूती होती है मुझे पाने के अनुपूती होती है किन्तो ऐसा नहीं हो आरिशी भी में और इससे यह सपश्ट होता है कि आपकी बक्ति संपोन में मेरे सच्चे बक्तो मुझे किसी भी रूप में पूझ सकते किसी भी रूप में प्राप्त कर सते ओम नमाशिवाए जादो किसी भी में झाल झाल झाल